हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं सर्वगत रोग जो कि आचार्य सुश्रुत ने सत्रह माने हैं, उनको याद करने की ट्रिक के बारे में। तो सबसे पहले आप ये चीज़ क्लियर कर लें अपने माइंड में कि सर्वगत रोग कितने होते हैं, सत्रह होते हैं। अब दोस्तों याद करते हैं इसकी ट्रिक को। अब दोस्तों लगातार आप क्या कर रहे हैं, मेरी ट्रिक को देख रहे हैं। अब ट्रिक देखने के बाद क्या हुआ, आपको एक तरह से इस तरह से याद करना है कि मुझे कोई ट्रिक नहीं मिली तो अब मैं कुछ भी ट्रिक बना रहा हूँ, ठीक है। मेरे को कोई ट्रिक नहीं मिली तो मैंने कुछ भी ट्रिक बना दी, तो आप मेरे को ताना दे के बोल रहे हो कि सर्वगत रोग में अब सिरा में शोप, वाह साहब, मतलब कुछ भी बना दिया इस तरह से कि सर्वगत रोग में क्या किया कि कुछ भी ट्रिक नहीं मिली ना, तो अब इस तरह से बोल दिया कि अब सिरा में शोप, वाह साहब, इस तरह से। तो आपको याद करना है सर्वगत रोग में अब सिरा में शोफ, वाह साहब। तो अब से याद करना है आपको, जो अब का अ है उससे दो चीजें याद करना है, अभिषंद और अधिमंत। जो अभिषंद होते हैं वो भी चार टाइप के होते हैं और अधिमंत होते हैं वो भी चार टाइप के होते हैं। कौन कौन से? वातज अभिषंद, पित्तज अभिषंद, कफज अभिषंद और रक्तज अभिषंद। उसी तरह अधिमंत भी चार टाइप के होते हैं, वातज अधिमंत, पित्तज अधिमंत, कफज अधिमंत और रक्तज अधिमंत। अब क्या किया आपने, अ से अभिषंद बना लिए चार प्रकार के और अगेन अ से अधिमंत भी बना लिए चार टाइप के। नेक्स्ट अब क्या करना है आपको, सीरा। सीरा से याद करना है दो नाम, सिरोत्पात और सीराहर्ष, या जिसको सीरा प्रहर्ष भी बोला जाता है। सीरा से क्या याद किया, सिरोत्पात या फिर सीराहर्ष या सीरा प्रहर्ष। आगे बात करें नेक्स्ट है शोफ वर्ड। शोफ से आपको दो याद करना है, सशोफ अक्षिपाक और अशोफ अक्षिपाक। क्या याद करना है दोस्तों, सशोफ अक्षिपाक और अशोफ अक्षिपाक। आगे बात करें नेक्स्ट क्या है, वाह। वाह के व से याद करना है वात पर्याय, या इसको वात विपर्यय भी बोला जाता है। तो वाह के व से याद किया वात पर्याय। फिर जो व है उसके अंदर अ जुड़ा हुआ है, उस अ से आपको याद करना है अन्यतो वात। क्या करना है दोस्तों, वाह के व के अंदर एक और अ जुड़ा हुआ है, उससे याद करना है अन्यतो वात। फिर वाह के ह से याद करना है हतादिमंत। क्या याद करना है दोस्तों, वाह के ह से याद करना है हतादिमंत। आगे बात करें नेक्स्ट क्या है, शाहब। शाहब का जो श वर्ड लिखा हुआ है आगे आगे, उससे याद करना है आपको सूक्ष्म अक्षिपाक। क्या याद करना है, सूक्ष्म अक्षिपाक। फिर श के अंदर अगेन अ जुड़ा हुआ है, उस अ से याद करना है अम्लाध्यूषित। क्या याद करना है दोस्तों, अम्लाध्यूषित। तो इस तरह से ट्रिक क्या है, सर्वगत रोग में अब सिरा में शोफ, वाह साहब, इस तरह से आपको याद करना है। तो सबसे पहले अब के अ से चार प्रकार के अभिषंद और चार प्रकार के अधिमंत बना लिए। फिर सिरा से दो बनाए, सिरोत्पात और सिराहर्ष, जिसको सिरा प्रहर्ष भी बोला जाता है। फिर शोफ से दो बनाए, सशोफ अक्षिपाक और अशोफ अक्षिपाक। फिर वाह के व से बनाया वात पर्याय और व के अंदर जो अ जुड़ा हुआ है उससे बनाया अन्यतोवात। फिर ह से बनाया हतादिमंत। फिर शाहब के श से बनाया सूक्ष्म और श के अंदर जो अ जुड़ा हुआ है उससे याद किया अम्लादूषित। अब दोस्तों आगे बात करते हैं दोष प्रधानता की, कि इन डिजीज के अंदर कौन-कौन से दोष की प्रधानता होती है। तो सबसे पहले हमने चार प्रकार के अभिसंध पढ़े हैं, वातज अभिसंध, पित्तज अभिसंध, कफज अभिसंध और रक्तज अभिसंध। तो दोस्तों जैसा डिजीज का नाम है उसी से हमें दोष भी पता चल रहा है। वातज अभिसंध के अंदर वात, पित्तज अभिसंध के अंदर पित्त, कफज अभिसंध के अंदर कफ और रक्तज अभिसंध के अंदर रक्त। तो इस तरह से इसकी दोष प्रधानता हो जाएगी। फिर बात करते हैं अधिमंथ की। तो अधिमंथ के अंदर भी सेम, वातज अधिमंथ के अंदर वात, पित्तज अधिमंथ के अंदर पित्त, कफज अधिमंथ के अंदर कफ और रक्तज अधिमंथ के अंदर रक्त। आगे बात करते हैं सिरोत्पात और सिराहर्ष। तो दोस्तों दोनों ही कैसी रहती हैं, रक्तज रहती हैं। अब दोस्तों सिराएं जो रहती है, वेंस जो रहती है, उनके अंदर क्या होता है, ब्लड बहता है। तो इस तरह से आप दिमाग में रख लीजिए कि सिरोत्पात और सिराहर्ष दोनों सिरा के अंदर कैसा होगा, रक्त दोष की प्रधानता होगी। नेक्स्ट बात करते हैं सशोफ अक्षिपाक और अशोफ अक्षिपाक, ये दोनों सन्निपातज होते हैं। तो दोस्तों जहाँ भी शोफ होता है, इन्फ्लामेशन होता है, तो वहाँ मैंने पहले भी आपको बताया था कि जहाँ भी पाक होता है या जहाँ भी पस एक्यूमुलेट होता है तो वहाँ पर हम ऐसा समझ लें कि वहाँ पे क्या होता है, सभी दोषों की प्रधानता हो जाती है। तो इस तरह से आप समझ लीजिए कि सशोफ अक्षिपाक और अशोफ अक्षिपाक के अंदर क्या होगा, सन्निपातज दोष की प्रधानता रहेगी। आगे बात करते हैं वात पर्याय। तो दोस्तों नाम से ही पता चल रहा है वात पर्याय, तो इसके अंदर क्या होगा, वात दोष की प्रधानता। नेक्स्ट है अन्यतो वात, इसके अंदर भी लास्ट में वात आ रहा है तो ये भी कैसा रहेगा, वात दोष प्रधान। आपको एक्स्ट्रा याद करना है हतादिमंत के अंदर वात दोष की प्रधानता रहती है, ये आपको अलग से याद करना है कि हतादिमंत के अंदर क्या होता है, वात दोष की प्रधानता होती है। नेक्स्ट बात करते हैं शुष्क अक्षिपाक। शुष्क अक्षिपाक के अंदर भी क्या होता है, वात दोष की प्रधानता होती है। तो दोस्तों शुष्क या रुक्षता किसका गुण होता है, वात का गुण होता है। तो इस तरह से आप समझ लीजिए कि शुष्क अक्षिपाक के अंदर कौन सा दोष रहेगा, वात दोष रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं अम्लादूषित। तो दोस्तों अम्ल किसका गुण है, पित्त का गुण है। तो अम्लादूषित के अंदर क्या होगा, पित्त दोष की प्रधानता होगी। तो एक बार और समझते हैं, दोष प्रधानता के अंदर हमने क्या किया, अभिष्यंद के अंदर जो भेद थे उसी के अकॉर्डिंग वातज पित्तज कफज रक्तज हो जाएगा। अधिमंत के अंदर भी सेम वातज पित्तज कफज और रक्तज हो जाएगा। सीरोत्पात और सिराहर्ष के अंदर आपने देख लिया कि वेन के अंदर क्या होता है, ब्लड रहता है, और वेन को क्या बोलते हैं, सीरा बोलते हैं। तो दोनों के अंदर कैसा होगा, रक्त दोष रहेगा। आगे बात करें सशोफ अक्षिपाक और अशोफ अक्षिपाक, तो जहां भी पाक होता है, इन्फ्लामेशन होता है, वहां पे क्या होता है, पस एक्यूमुलेट होता है, तो वहां पे क्या होता है, मल्टीपल दोष रहेंगे। तो बहुत सारे दोष को हम क्या बोलते हैं, सन्निपातज। तो ये दोनों कैसे रहेंगे, सन्निपातज। वात पर्याय में स्टार्टिंग में वात जुड़ा हुआ है तो ये कैसा रहेगा, वात दोष प्रधान। अन्यतो वात में पीछे वात जुड़ा हुआ है तो ये भी वात दोष प्रधान रहेगा। हमें एक्स्ट्रा याद करना है हतादि मंथ के अंदर क्या होगा, वात दोष की प्रधानता रहेगी।
शुष्क अक्षिपाक में क्या है, शुष्क या रुक्षता किसका गुण है, वात का गुण है, तो ये कैसा रहेगा, वात दोष प्रधान। और नेक्स्ट है अम्लादूषित, तो अम्लादूषित में हमने देखा है स्टार्ट में क्या आ रहा है, अम्ल आ रहा है, और अम्ल किसका गुण है, पित्त का गुण है, तो ये कैसा रहेगा, पित्त दोष प्रधान रहेगा। आगे बात करते हैं दोस्तों चिकित्सा की। तो फर्स्ट नंबर से लेकर फोर्टीन नंबर की ऑल ओवर डिजीज के अंदर सीरा व्यध चिकित्सा की जाती है। तो आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान में रखना है, फर्स्ट नंबर से लेके फोर्टीन नंबर की जितनी भी डिजीज है उन सब के अंदर सीरा व्यध किया जाता है। दोस्तों यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव आपको बता देना चाहता हूँ कि व्यध चिकित्सा जो होती है वो पंद्रह प्रकार की जो डिजीज होती है उनके अंदर किया जाता है। तो सीरा व्यध पंद्रह प्रकार की डिजीज के अंदर किया जाता है। चौदह आपको यहाँ देखने को मिल चुकी है और एक मैंने संधिगत रोग के अंदर पढ़ाई थी पूयालस, पूयालस के अंदर भी सीराव्यध चिकित्सा की जाती है। तो इस तरह से व्यध के अंदर, सीराव्यध के अंदर पंद्रह डिजीज आती है जो हमने समझ ली। आगे बात करें हतादिमंत, तो हतादिमंत के अंदर ध्यान में रखना है कि कैसी रहती है, असाध्य व्याधि है। ध्यान में रखना है हतादिमंत कैसी है, असाध्य व्याधि है। आगे बात करते हैं शुष्क अक्षिपाक और अम्लादूषित के अंदर आपको अशस्त्रकृत औषध साध्य चिकित्सा करना है। तो ध्यान में रखना है कि शुष्क अक्षिपाक और अम्लाध्यूषित के अंदर कौन सी चिकित्सा की जाती है, अशस्त्रकृत औषध साध्य। तो इस तरह से वन टू फोर्टीन नंबर सिराव्यध होगा। फिर हतादिमंत के अंदर अलग से याद कर लेना है कि ये कैसी व्याधि है, असाध्य है। फिर शुष्क अक्षिपाक और अम्लाध्यूषित के अंदर आपको लिखना है अशस्त्रकृत औषध साध्य। इस तरह से दोस्तों आपको बड़ी आसानी से सर्वगत रोग जो कि सत्रह होते हैं उनके नाम, उनके अंदर दोष प्रधानता और चिकित्सा बड़ी आसानी से याद हो जाएगी। दोस्तों कमेंट कर कर जरूर बताएं कि आप इसका डिटेल वीडियो चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। जितनी ज़्यादा कमेंट होगी उतनी जल्दी मैं इसका डिटेल वीडियो बनाऊंगा।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और दोस्तों जिसने भी अभी तक mastermind sameer चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो दोस्तों इसी तरह आयुर्वेद को पढ़ते रहिए, सीखते रहिए और आयुर्वेद को आगे बढ़ाते रहिए। Thank you.